कभी अदालत में अपने लिए गए हैं आप कभी?
हम्म?
जब वाली तो
हाँ, मैं तो
नहीं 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 आप जैसे गवाही देने गए हैं एक होता है कुछ करके गए हैं।
हम्म,
मैं तो कई बार गया हूँ।
सर वो अजीब सी फीलिंग मैं तो फैंटेसी में जीता था पिक्चर देख करके कैसे कटघरा होगा ऐसे जज होगा।
क्या किए थे?
कूट दिए थे केस वेस हो गया था जमानत के लिए जाना था।
एसपीए ऑफ़िस में।
<laughs> नहीं नहीं लड़के को मार दिया थाने से फिर केस हो गया था। तो दुद्धी का छोटा सा न्यायालय होता है लेकिन अपन तो पूरा एकदम सातवें आसमान पे दिमाग क्या कटघरा होगा ये होगा ऑर्डर ऑर्डर होगा हाँ।
अपन सोच के गए थे कटघरा होगा वहाँ खड़े होंगे। ताजीरात हिंद दफ़ा फलाना ठिकाना होगा।
तो हाँ।
कमरे में खड़ा कर दिया होगा।
और मैं बहुत खुश एक्साइटेड घर वाले भी अपना वकील साहब बजरंग बजरंग लाल उपाध्याय अंकल हमारे होते थे।
पहली बार अदालत जा रहा लड़का।
तो जब मैं घुसा अंदर तो हम जाएँगे ही नहीं। एक लेवल पे सब कुछ। जज साहब भी ऐसे ही टेबल लगा के बैठे हुए हैं वकील साहब यहाँ कटघरा है नहीं चौक से मार्क किया हुआ है। और उसमें पाँच सात लोग खड़े हमको भी खड़ा होना। हम क्या ये हमसे नहीं हो पाया कालीन कारपेट कुछ नहीं कटघरा जैसा कुछ नहीं। हम क्या हम ये सब कुछ नहीं। तो हुआ कि अभी नंबर आएगा।
मंच साझा नहीं कर पाऊँगा।
हाँ फिर हुआ कि अभी आवाज़ दिया जाएगा चुपचाप से। अच्छा ये होता था कि जज के सामने आप टी शर्ट वी शर्ट नहीं चलता था।
हम्म, सम्मानित तरीके से हाँ।
शर्ट एकदम बटन लगा के शरीफ से बाल में तेल वेल लगा के जाना ये हीरोपंती नहीं। तो हमारा तो मूड ऑफ़ हो गया। हम क्या हम तो इसमें चाहे जो हो जाए हम नीचे उतर के चले गए दोस्त यार के साथ घूम रहे हैं। फिर लोग आए पकड़ के लेके चलो ऊपर। फिर आवाज़ दिया गया कि मुजरिम आसिफ खान वर्सेस फलाना फलाना जो भी था हाजिर हो। अब उसी छः सात लोग और ऐसे मतलब गाँव के सीधे साधे लोग जो पकड़े गए होंगे साइकिल चोरी में कोई राशन चोरी में ऐसे ही चोरों चक्के। अपन तो इमेज लेके गए थे कि गुंडे टाइप से रहेंगे। हम भी उसमें खड़े हुए उसने कहा तुमने ये किया था। तो हम जज साहब को देख रहे हैं कि क्या जवाब दे इसको कुछ ये भी एक्शन नहीं ले रहा है। हम भी कुछ हमको लगा कुछ बोले एक्शन होगा। तो उन्होंने कहा बोलो आइंदा से ये करोगे? तो बगल वाले वकील जो हमारे अंकल थे उन्होंने बोला कि नहीं साहब आज से ये ऐसा कुछ नहीं करेगा माफ़ी मांग रहा बेटा माफ़ी मांग लो। तो हम हाँ ज़रूर सॉरी बोले हिंदी में बोलो। हम जी क्षमा कर दीजिए। गुस्से में निकले हम कि आज के बाद आएँगे ही नहीं साला चाहे जो।
Crime ही नहीं करूँगा आज।
नहीं Crime करूँगा यहाँ नहीं आऊँगा। इतना वाहियात सा फीलिंग दिया पूरा सपना तोड़ दिया मेरा।
डिसअपॉइंटेड
डिसअपॉइंटेड और जज साहब भी ऐसे ही बैठे हुए हैं जैसे वकील बगल में चले गए। एक हमारे यहाँ वकील साहब थे वहाँ वकील बड़े गरीब टाइप के हैं अब तो ठीक ठाक हो गए हैं। कि अभी वकालत खत्म की कोट पैंट भी नहीं उतारे पता वो राशन की दुकान चलाते थे वहीं बैठ करके तेल और चावल सब्ज़ी दाल बेच रहे हैं। तो इमेज ही खत्म पूरा। ना वकील ना जज ना वैसा अदालत Crime करने का आइडिया ही ड्रॉप करने का मना गया कि करना ही नहीं है।
वो जो नाम वाली जो बात है ना अमर सिंह जब जीवित थे कांग्रेस के समय में तो एक जज हुआ करती थी जस्टिस संगीता ढींगरा सहगल। जैसे अभी जस्टिस ये है ना बेला माधुर्य त्रिवेदी जो बेल नहीं देती उनके नाम में बेला है।
हम्म। बेला।
हाँ हाँ वो मतलब तो अमर सिंह ये मतलब इस तरीके से कहा करते, उसको वो अन्याय के तौर पर कहते थे कि उनकी अदालत में कभी न्याय नहीं होता। तो वो तो अपनी जो उनके अंदाज थे वो तंज के लिहाज से कहते थे कि शीला दीक्षित के प्रोसिक्यूटर ने संगीता ढींगरा सहगल की अदालत में मुझे लोकशाही का हत्यारा कहा। <laughs> मुझे उनका एक जो अंदाज था ना वो, उसमें एक व्यंग वो कसा करते थे ऐसे। और उस ये ये जो नाम के उच्चारण से वो कह देते थे ना, इतना ही काफ़ी होता था कि संगीता ढींगरा सहगल की अदालत में समझ में आता था कि ये एक व्यंग है या एक तंज है।
हम्म। पूरा नाम लेकर के।
हाँ।
प्यार रोकना कैसे है? करना तो पूरी दुनिया सिखा रही है। बहुत कॉम्प्लिकेटेड है भाई, मत करो।
इस कितना नहीं करना चाहिए ना।
Use your dick, don't be your dick. पहली डेट तो बहुत अच्छी थी, जो दूसरी डेट थी वो बहुत गलत थी।
क्या फ़िल्म और लिटरेचर ने इसे ज़्यादा बढ़ावा दिया है?
अरे बहुत दिमाग खराब कर दिया है। तो करण जौहर जो कहते हैं ना कि एक तरफा प्यार से ज्यादा खूबसूरत, उससे दो कौड़ी की चीज कुछ नहीं है।
अब क्या हम हर्षिता गुप्ता को कॉमेडी का जो कंटेंट बनाती हैं उसके साथ साथ ऐसे टिप्स देते भी देखेंगे?
हम्म। हाँ।